नमस्कार दोस्तो मेरा गवाब सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल फार्मगुरू में दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रोमिथाजीन सिरप के बारे में जो आपको मार्केट में बड़ी ही असानी से मिल जाएगा फिनारगन सिरप के नाम से जो तो इसके यूज़ी जोर सारी चीज़ों से बात करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं कुछ साफधानियों के बारे में जो कि आपको ध्यान में रखनी चाहिए जब आप इसे यूज़ करेंगे तो और मैं सज़ेस्ट करूँगा डॉक्टर की सला के बिना आप इसे ब तो आपको बिल्कुल यूज़ नहीं करना है फिनारगन सीरप को और अगर आपका बच्चा दो साल से उपर एज में है तो आपको फिर भी डोस का बहुत विशेश ध्यान रखना है या फिर अपनी डोस जब डॉक्टर कैलकुलेट करके आपको जो डोस बताते हैं उससे एक तो आपको ये सारी चीज़े अपने डोक्टर के साथ शेयर करनी चाहिए जिससे कि वो उसका डोस मेंटेन या फिर तरीके से उसके हिसाब से बना सकें तो इस सिरप की जो स्ट्रेंथ है वो आती है 5 Mg पर 5 Ml के हिसाब से तो अगर आप एक तरह से देखें तो एक टी ये देखेंट करने, इसको यूज़ करने से पहले या फिर अपने डॉक्टर से भी आप पूछ सकने हैं, तो चलिए quickly अब बात करनेंते हैं कि उसके क्या कि यूज़ इसे हैं जैसे कि हमने सबसे पहले डिस्कस किया था antihistaminik है तो सबसे पहला यूज किया है यह allergic conditions में या फिर reactions में यूज किया जाता है बच्चों में generally ज़्यादा तर यूज करते हैं जैसे कि इसके इन पर redness हो जाती है blisters हो जाती है hay fever हो गया या फिर swelling हो जाती है तो उन conditions में ये use किया जाता है और इसके results बहुत अच्छे मिलते हैं दूसरे नमबर पर आता है दोस्तो motion sickness जैसे कुछ patient होते हैं या फिर बच्चे होते हैं उनको उल्टियाँ जादा हो जाती है जब वो कहीं travel करते हैं या फिर hill stations पे जाते हैं या फिर traveling में उनको दिक्कत होती है तो यह वहाँ पर भी use किया जाता है तीसरे नमबर पर आता है दोस्तो नोसिया या फिर vomiting अगर vomiting और नोसिया की भी दिक्कत है जोकि allergic condition की वज़े से है तो यह वहाँ पर भी use किया जा रहा होता है चोथे नमबर पे आता है यह insomnia जो की होता है अगर बच्चे को नीन नहीं आ रही है तो यह वहाँ पर भी यूज किया जाता है या फिर इसे आप sleeping disorder में भी यूज कर सकते हैं क्योंकि इसकी थोड़ी सी sedative property होती है तो यह बच्चे को 4-6 घंटे के लिए sleeping बड़े अराम से provide करा देता है तो आप अपने डॉक्टर से confirm कर लें उनको पूरा अपनी condition बता दे और जो वो अपने हिसाब से फिर आपके patient को वो अपने हिसाब से recommend कर देंगे dose कितना देना है त जब आप इसकी dose को exceed कर देंगे तो generally कुछ side effects हैं जो की बहुत rarely ही visible होते हैं जैसे की dry mouth या फिर ड्राइ थ्रोड मतलब मुह सूखा सूखा हो जाता है nasal cavity सूखी सूखी नाक जैसे सूखी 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 जाते बच्चा उसे खुजाता रहेगा और dose बढ़ा दे रहे हैं तो breathing problems भी हो सकती है constipation हो सकता है dizziness हो सकती है sleeping जैसे हमने बात कहता sleeping disorder में यूज किया जाते तो sleeping से related भी problem हो सकती है frequent urination भी हो सकता है तो दोस्तों अब चलिए सबसे important बात कर लेते हैं इसकी dose क्या होती है प्रोमिथाजिन सिरप या फिर फिनारगन सिरप की तो दोस्तों 1 mg पर kg body weight दिया जाता है ये patient में for example आप ले लीजिए अगर आपके बच्चे का weight 10 kg है तो उसे 10 mg दिया जाएगा उसके body weight के हिसाब से अगीन मैं इस point को फिर से highlight करना चाहूँगा दोस्त कभी भी अपने आप calculate ना करें professionals की ही सलह अवश्य लें तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं आता कितने का है बहुत economical product है 37 से 38 रुपे का आपको ये कहीं भी बड़ी असानी से मिल जाएगा तो आप इसे कहीं से भी buy कर स करके फूच सकते हैं या फिर मेरे को other platform पे भी follow करके आप मुझसे अपने doubt clear कर सकते हैं थैंकी दोस्तों बाबाए टेक केर